तो उसके बाद मुक्त करने के बावजूद बाद में यहाँ पर क्या होता है, MADAVI जो है कुछ दिनों के लिए वही रहना चाहती है। मतलब जब वो एक बच्चे को जो है जन्म देती है, दूसरी पीठ पर चंदन लगा रही थी और एक दासी उसकी कक्षा में वह है ना, और एक दासी जो है उसके पीठ पर चंदन जो है वह लेप रही है। तो इस दृश्य में हमने क्या देखा, गालव और MADAVI काशी नरेश दिवोदास के पास आते हैं। दिवोदास जो है पर अपनी बड़ाई खुद करता है, विदूषक भी उसमें उसका साथ देता है। नमस्कार, मैं हूं Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के IV SEM B.COM की HINDI पाठ्यक्रम से MADAVI नाटक जो है उसे देखेंगे। देखिए, अब तक के सेशंस में हमने MADAVI नाटक में कितना यहाँ पर देखा था कि जो MADAVI है वह राजा हर्यश्व जो है उसके साथ रहती है, उसके साथ विवाह करती है, उसकी पटरानी बनती है। फिर उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर उसे एक पुत्र लाभ भी जो है होता है। MADAVI से राजा हर्यश्व को एक पुत्र लाभ भी होता है। फिर उसके बाद जो है पुत्र लाभ होने के बाद जिस तरह पहले बात तय हुई थी कि पुत्र होते ही जो है MADAVI को मुक्त करना है और गालव जो है क्या करेगा, यहाँ पर 200 घोड़े जो है वह ले जाएगा, घोड़े भी ले जाएगा और उसके साथ साथ क्या है यहाँ पर MADAVI को भी ले जाएगा। इस तरह से तो बात के अनुसार यहाँ पर क्या है, MADAVI को वह मुक्त करते हैं। तो उसके बाद मुक्त करने के बावजूद बाद में यहाँ पर क्या होता है, MADAVI जो है कुछ दिनों के लिए वही रहना चाहती है। मतलब जब वो एक बच्चे को जो है जन्म देती है तभी क्या है वहां पर उस पुत्र का नाम क्या है पर वसुमना। क्या है पुत्र का नाम, वसुमना। तो ऐसे में एक ममत्व जो है उसमें क्या है पर पैदा होती है, एक ममता जो है वो जो है उसे क्या है फिर से राजमहल की तरफ जो है खींचती रहती है। जब वह इंतजार करते रहते गालव आता कहते कि क्या तुमने वसुमना को देखा, वो कितना सुंदर है पता है करके सभी, कौन वसुमना? वो कहते कि मेरा पुत्र। तभी गालव कहता कि नहीं वो तुम्हारा पुत्र नहीं है, वो तो राजा हर्यश्व का पुत्र है करके। तभी यहाँ पर क्या है MADAVI और गालव के बीच में कुछ बातचीत होती है। यहाँ पर क्या है, गालव यहाँ तक कहता है कि तुम स्वार्थी बन रही हो, तुम अपने कर्तव्य को भूल रही हो। तभी ये सभी बात जो है वह कहता है। तभी MADAVI कहती है कि क्या है, अगर मैं अपने कर्तव्य को पूरा नहीं कर पाती या फिर अपने कर्तव्य जो है अगर वह नहीं निभा पाती तो अब तक जो है तुम्हें 200 घोड़े नहीं मिलते करके। तो इस तरह बहुत सारी बातें और राजा हर्यश्व के बारे में बातचीत होती है और वहां पर रनिवास में रानियों की स्थिति किस तरह रहती है सभी जो है वहां पर बोलती है। तो इतना बहुत कुछ बहस जो है पर उन दोनों में होता है। फिर उसके बाद मंत्री आता है और आकर क्या करता है, चाहे तो रानी कुछ दिनों के लिए रुक सकती है करके। तभी यहाँ पर MADAVI खुश होती है पहले तो, मगर बाद में जब उसे अतिथि गृह में रुकने की बात पता चलती है तभी क्या है उसे दुख होता है और वो कहते हैं कि नहीं माँ अतिथि गृह में और बच्चा जो है यहाँ पर क्या है राजमहल में रहेगा तो कैसे हो सकता है, एक माँ कैसे खुश जो है वहां रह सकती है। तो इसीलिए क्या है, नहीं मुझे भी बहुत सारे दायित्व है मेरे भी जो मुझे निभाने हैं करके वहां से गालव और MADAVI निकलते हैं। कहाँ निकलते हैं, यहाँ पर गालव को पता चलता है कि काशी नरेश के पास, काशी नरेश के पास जो है पर घोड़े हैं कुछ करके, तो इसीलिए वो काशी जो है निकलते हैं। देखिए आज के पार्ट में क्या है, यहाँ पर हम दूसरे अंक का जो एक तीसरा दृश्य जो है वो देखेंगे। देखिए तीसरा दृश्य अंक दो, ढोल मंजीरे के साथ एक धुन समाप्त होती है। कथावाचक चिमटा रख देता है। कथावाचक, शास्त्रों में कहा गया है कि जिस राजा को पुत्र लाभ नहीं होता वह राजा रंक समान है। वह राजा अपना इहलोक और परलोक दोनों खो बैठता है। मतलब क्या है, यहाँ पर ढोल मंजीरे सभी मंगाई होती है, वो सभी समाप्त होता है। फिर उसके बाद कथावाचक बोलने लगता है। क्या बोलने लगता है कि शास्त्रार्थों में लिखा है जिस राजा को पुत्र लाभ नहीं होता है ना, उसे क्या है, ना ही इहलोक में और ना ही परलोक में क्या है पर उसे जगह मिलती है, मतलब खो बैठता है, मतलब उसे जगह नहीं मिलता, मतलब उसे मुक्ति नहीं मिलती है। इस तरह करके वंश को आगे ले जाने वाला, सत्ता और संपत्ति का उत्तराधिकारी, पितरों की आराधना करने वाला, बाप दादा के यश को और अधिक उज्जवल बनाने वाला पुत्र ही देवियों और भद्र पुरुषों, उसी पर घर की, समाज की, राज्य की गाड़ी चलती है। इसलिए शास्त्रों में कहा गया है कि जिसके पुत्र नहीं वह राजा रंक समान है। देखिए जिसका पुत्र नहीं वह राजा रंक समान है, क्योंकि यहाँ पर क्या है आप देख सकते हो, सत्ता को बढ़ाने वाला, संपत्ति को बढ़ाने वाला और उसके साथ साथ उसका उत्तराधिकारी वही है और पितरों का आराधना करने वाला, सब कुछ कौन है यहाँ पर, पुत्र ही है। यहाँ तक कि क्या है, अधिक उज्जवल बनाने वाला, अपने वंश की जो इज्जत है उसे और बढ़ाने वाला, वो सभी कौन है, पुत्र ही है। अपने वंश को बढ़ाने वाला कौन है, पुत्र ही है। तो ऐसे में शास्त्रार्थ में कहा गया है कि अगर एक राजा को जो है पुत्र नहीं जन्मा, उसे पुत्र लाभ नहीं हुआ, तो वो राजा रंक के समान है करके। तो ऐसे में आगे वह कहते हैं कि अयोध्या के, अयोध्या को छोड़ गालव और MADAVI चलते चलाते काशी पहुंचे। गंगा जी के तट पर बसी देवों की नगरी काशी के सिंहासन पर महाराज दिवोदास विराजमान थे। काशी के राजा कौन है यहाँ पर, राजा दिवोदास है। तो गालव और MADAVI यहाँ पर आते हैं। देखिए गंगा के तट पर कहते हैं कि देवताओं की नगरी काशी, तो वहां पर वहां के राजा कौन है, दिवोदास है। प्रजा उन्हें रसिक राजा दिवोदास कहकर पुकारती थी, क्योंकि वह बड़े कला प्रेमी राजा थे, हमेशा रसमय रस रंग में लीन रहते थे। सोने की शैया पर सोते हुए भी राजा दिवोदास पुत्र के लिए ललायित रहते थे। देखिए यहाँ पर अभी दिवोदास की स्थिति कैसी है, क्या है, अभी तक उसे एक पुत्र लाभ नहीं हुआ है। वो पुत्र लाभ के लिए हमेशा सोने के शैया पर सोता था। और वहां के लोग जो है, प्रजा जो है, प्रजा मतलब वहां के जो लोग है वो क्या है, उसके राजा को मतलब दिवोदास को जो है रसिक राजा करके पुकारते, क्योंकि वो हमेशा वो कला प्रेमी था, ज्यादातर क्या है यहाँ पर श्रृंगार रस में ही डूबा रहता था और उसे क्या है यहाँ पर रस रंग जो है वह बहुत ही पसंद थे, उसी में ही वह लीन रहता था। फिर देखिए दिवोदास पुत्र के लिए ललायित रहते थे। उनके रनिवास में पैंतीस रानियां थी, पर पुत्र लाभ एक से भी नहीं हो, हुआ था। देखिए राजा दिवोदास के साथ जो है पर उसके रनिवास में पैंतीस रानियां थी, फिर भी क्या है उसे एक भी पुत्र लाभ जो है वह नहीं हो पाया, मतलब एक भी रानी से पुत्र नहीं जन्मा। जैसे भौरा फूलों पर मुग्ध होता है वैसे ही स्त्री के प्रति आसक्त होते थे। MADAVI को देखते ही उस पर मुग्ध हो गए। देखिए पहले ही वो रसिक राजा है दिवोदास, है ना, तो ऐसे में किस तरह यहाँ पर भौरे जो है फूलों पर मुग्ध होते हैं, उसके आसपास मंडराते हैं ना, वैसे ही ये रसिक राजा MADAVI को देखते ही क्या है मुग्ध हो जाते हैं, मंत्र मुग्ध हो जाते हैं। देखिए जो रसिक राजा है उसके पास भी दो सौ अश्वमेधी घोड़े थे जो उन्होंने अपने गुरु भृगु महाराज के सौजन्य से प्राप्त किए थे। भृगु महाराज से जो है उन्हें दो सौ घोड़े जो है यहाँ पर मिले थे। काशी के राजा दिवोदास के प्रसाद का एक कक्ष है। अभी क्या है, किस तरह मंच है उस पर, मतलब वहां पर माहौल किस तरह है इसका वर्णन जो है यहाँ पर कर रहे हैं। तो ऐसे में क्या है अभी उसके कक्ष है एक, तो ऐसे में रसिक राजा दिवोदास शरीर में दुबला पतला है। देखिए रसिक राजा दिवोदास शरीर में दुबला पतला है और उसके बड़ी बड़ी मूंछें हैं। चाल डाल में यह दिखाने की कोशिश करता है कि वह बहुत ही बड़ा शूरवीर है और सुंदर है और प्रभावशाली व्यक्तित्व की धनी है। इस तरह वो अपने आप को जताने की कोशिश जो है करता है। फिर अपने शौर्य पर मुग्ध है। भड़कीले रेशमी वस्त्र पहने हैं। देखिए उसने क्या किया है, पर भड़कीले रेशमी वस्त्र जो है पहना है। फिर क्या है, बाजू पर कंगन, गले में मोतियों का हार। देखिए भड़कीले वस्त्र, फिर बाजुओं में कंगन और उसके साथ साथ गले में हार है और आंखों में उसने काजल, कलाई पर फूलों के गजरे। देखिए कलाई पर फूलों के गजरे हैं, फिर उसके साथ साथ आंखों में काजल भी है। वह बार बार छाती फुलाता और मूछे ऐंठता, मतलब वो बार बार ऐसे छाती फुलाकर मूछे जो है वह ऐंठता रहता था। एक दासी पंखा झुला रही थी, वहां पर राजा है ना, इसलिए तो एक दासी उसके लिए जो है पंखा डालते हुए खड़ी थी। दूसरी पीठ पर चंदन लगा रही थी और एक दासी उसकी कक्षा में वह है ना, और एक दासी जो है उसके पीठ पर चंदन जो है वह लेप रही है। तो पास में विदूषक बैठा है, गालव और MADAVI एक और खड़े हैं। देखिए पास में दो दासियां हैं और पास में ही विदूषक जो है वहां बैठा है और एक क्या है पर MADAVI और गालव एक तरफ खड़े हैं। इस तरह का एक माहौल है अभी। देखिए अभी दिवोदास को जो है सब बात जो है वह पता चल गई, तो इसीलिए क्या है दिवोदास MADAVI के पास आकर जो एक और खड़े रहते हैं गालव और MADAVI, पहले MADAVI के पास जाकर क्या है उसे घूरते हुए कहता है कि उसे देखते हुए कहता है कि क्या तुम ययाति की पुत्री हो और तुम हमारे पास कैसे वस्त्र पहन कर आई हो? क्या है दूर से ही तुमसे जो है गंदी बास जो है आ रही है, और क्या तुम अपने पिता के आश्रम में क्या कौवे उड़ाती थी? ऐसे जो क्या है गंदी बास की लपटें जो है तुमसे निकल रही है। इस तरह सभी जो है वह कहता है। तभी देखिए पर गालव कहता है कि आगे बढ़कर महाराज MADAVI एक वर्ष तक अयोध्या के राजा हर्यश्व के रनिवास में रह चुकी है। उसी समय जैसे वो बात जो है करता है तभी गालव उसके सामने आकर कहता है कि नहीं महाराज क्या है अभी ये क्या है आश्रम से नहीं आ रही है, बल्कि क्या है महाराज हर्यश्व के पास अब तक वह रह चुकी है, उन्हें पुत्र लाभ जो है इसके कारण से हुआ है और क्या है उसके साथ साथ अभी वो क्या है अयोध्या से आ रही है, इस तरह से उसके रनिवास में रह चुकी है, इस तरह वह कहता है। तभी दिवोदास अच्छा लगता तो है जैसे सीधे जंगल से चली आ रही है, MADAVI से काम क्रीड़ा तो जानती हो, यह केवल यज्ञ हवन ही करना जानती हो। MADAVI चुप रहती है विदूषक से, जाने क्यों स्त्रियां हमारी ओर खींची चली आती है। देखिए यहाँ पर अभी वो रसिक राजा है, यहीं पर इसी बातों से हमें पता चल जाती है कि वो कहता है कि ठीक है अच्छा तो अभी वो राजा हर्यश्व के साथ मतलब अयोध्या नरेश के साथ उसके रनिवास में रहकर आई है, मगर मुझे तो लगता है कि क्या है वो सीधे जंगल से चली आ रही है। तो इस तरह बोलकर वो फिर से MADAVI के पास जाता है और कहता है कि क्या है तुम कुछ काम क्रीड़ा भी जानती हो या फिर पूजा पाठ करना ही जानती हो, ऐसे तो तुम हमें कैसे रिझाओगे, इस तरह सभी जो है वह बोलता है। मगर MADAVI जो है चुप ही खड़ी रहती है। फिर देखिए यहाँ पर वो अपने पास जो विदूषक खड़ा रहता है उसको देखकर कहता है कि क्या है न जाने स्त्रियां क्यों मेरी तरफ खींची चली आती है। देखिए यहाँ पर जाने क्यों स्त्रियां हमारी तरफ खींची चली आती है, इस तरह वो यहाँ पर कहता है। तो यहाँ पर अपनी बड़ाई जो है वह खुद जो है पर कर रहा है। तभी विदूषक यहाँ पर क्या कहता है, आपके रूप को निहारने के लिए महाराज करके, मतलब आपको देखने के लिए, मानो मतलब वो कह रहा है कि आप इतने सुंदर हो इस तरह से। फिर और भी वो अपनी ही बड़ाई करता है कि जब हम रथ पर निकलते हैं तभी नगर की अट्टालिकाएं सभी क्या है स्त्रियों से क्या है भर जाती है, मतलब सभी जो है घर के अट्टालिकाओं में आकर मतलब सभी बाहर आकर उसे देखने लग जाते हैं। तो इस तरह सभी, तभी वो कहता है हाँ आप ही इतने शूरवीर, आप इतने सुंदर हो करके। सिर्फ इतना ही नहीं और भी वो कहता है कि क्या है जब मैं वन में भी यहाँ पर घूमने के लिए जाऊंगा, बाग में भी घूमने के लिए जाऊंगा, तब भी जो है यहाँ पर स्त्रियां जो है, कुंवरियां जो है वो क्या करेंगी, पेड़ के पीछे चिप चिप कर जो है मुझे देखेंगी करके। तभी फिर से जो है यहाँ पर विदूषक कहता है कि हाँ आपके रूप सौंदर्य को निकारने, क्या है पर निहारने के लिए, मतलब देखने के लिए आप इतने हो ही इतने सुंदर, इस तरह सभी करके। तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हो कि जो दिवोदास है राजा है वो अपनी बड़ाई खुद जो है वहां कर रहा है और उसके हाँ में हामी कौन भर रहा है पर, और उसका आ, क्या है यहाँ पर बड़ाई जो है कौन कर रहा है उसके साथ, उसका विदूषक। तो MADAVI गाला वहीं पर खड़े हैं। फिर से यहाँ पर क्या है वो MADAVI को देखकर कहता है कि तुम भी मेरी तरफ ऐसे ही खींची चली आई हो, इस तरह सभी वहां कहता है। देखिए ऐसे बोलते बोलते फिर से जो है वो यहाँ पर MADAVI से प्रश्न करता है, क्या तुम काम क्रीड़ा जानती हो करके। मगर MADAVI चुप रहती है, वो अपना सिर झुका लेती है और जो उसके पास जो विदूषक रहता है उसको देखते हुए उसके जो है वहां पर और जो है बातें कहता है कि क्या है, स्त्रियां तो श्रृंगार तो अच्छे से कर लेती है, वहां श्रृंगार तो बहुत कर लेती है, मगर उन्हें काम क्रीड़ा जो है वह पता ही नहीं रहता है। जब हमारी पहली रानी जो है हमारे पास आई थी तो ऐसे में वो क्या है आभूषण सभी पहनकर बहुत ही श्रृंगार करके आई थी और उन्हें यह तक पता नहीं था कि क्या है श्रृंगार मतलब काम क्रीड़ा में जो है पर आभूषणों का कोई काम नहीं रहता और वो तकलीफ देते, वो चुपते हैं इस तरह सभी करके। तभी विदूषक यहाँ पर हंसता है। देखिए MADAVI को यहाँ पर इन सभी बातों से जो है बहुत ही दुख या फिर एक बहुत ही जो है उसे चिड़चिड़ापन जो है यहाँ पर होता है। और उतने में सिर्फ उतना ही नहीं, वहां पर जो चंदन का लेप लगाते रहते वो ऐसे ही बोलता रहता है। पर बाद में जो चंदन का लेप लगाते रहते उससे कहता है कि क्या है, क्या तुम चंदन लगा रही हो या फिर दीवार पर लिपाई लगा रही हो, क्या तुम्हारा कोई प्रियकर नहीं है, क्या तुमने कभी अपने प्रियकर को या फिर प्रियतम को जो है पर चंदन का लेप नहीं लगाया, ठीक से लगाओ, के प्यार से लगाओ, इस तरह से भी वह कहता है। और इन सभी शब्दों में अब तक उसने जो भी बात बताई उसमें उसकी रसिकता जो है कितनी है और क्या है उसको काम क्रीड़ा में कितनी रुचि है, वो सभी जो है इन्हीं बातों से यहाँ पर पता चलती है। तभी देखिए पर विदूषक क्या कहता है कि चंदन का लेप स्त्रियां लगाती है राजन, पुरुष नहीं लगाते, पुरुषों में तो केवल आप ही लगाते हैं। मतलब वो वो कहता है ना दासी से कि तुम्हारा क्या है, तुम्हारा कोई प्रियतम नहीं है, उसको कभी चंदन का लेप नहीं लगाया, प्रेम से लगाओ करके। तभी विदूषक ये बात कहता है कि चंदन का लेप तो सिर्फ और सिर्फ स्त्रियां लगाती है महाराज, पुरुषों में तो सिर्फ और सिर्फ आप लगाते हो करके। उतने में यहाँ पर पारिचारक महाराज के जय हो। दिवोदास कहो क्या है पारिचारक, मुनिराज भृगु की ओर से एक साधु पधारे हैं। दिवोदास क्या यह यज्ञ संपन्न हो गया, ले आओ अंदर। मतलब ये बातें सभी चलती रहती है। इतने में कोई एक सेवक आता है और भृगु महाराज की तरफ से कोई सेवक जो मतलब कोई पधारे है करके यहाँ पर कहता है, तो हाँ तो ठीक है, मतलब लगता है कि यज्ञ क्या है यहाँ पर पूर्ण हो गया है, तो उन्हें अंदर भेजो, इस तरह सभी यहाँ पर वह कहता है। तो ऐसे में परिचारक जाकर साधु को अंदर भेजता है और क्या है साधु के आते ही यहाँ पर जो राजा दिवोदास है वो क्या है यहाँ पर उनका आशीर्वाद लेने के लिए झुकता है। तभी साधु देखिए हाथ उठाकर आशीर्वाद देते हुए आज ही यज्ञ में आहुति देने के बाद मुनिराज ने भविष्यवाणी की है, देवगण अप, आपसे प्रसन्न है, मतलब आज ही यज्ञ प्रसन्न हुआ। शायद ही दिवोदास जो है कुछ यज्ञ जो है वह करा रहा था। तो ऐसे में आज यज्ञ क्या है पूर्ण हुआ और क्या है जो मुनिराज है, जो भृगु महर्षि है, उन्होंने कहा है कि क्या है आपसे जो है देवताएं जो है प्रसन्न है करके। तभी दिवोदास मुनिराज के अनुग्रह से हम अभिभूत है, मतलब मुनिराज के अनुग्रह से, मतलब ऋषि मुनि के अनुग्रह से हम क्या है बहुत ही प्रसन्न है करके। साधु आज ही अनुष्ठान संपन्न हुआ महाराज, मुनिराज ने आशीर्वाद दिया है, आपके वंश में शीघ्र ही वृद्धि होगी। मतलब क्या है अभी उन्होंने आशीर्वाद दिया है, फिर उन्होंने कहा है कि आपके वंश में जो है शीघ्र ही वृद्धि होगी। वंश में शीघ्र ही वृद्धि होने का मतलब क्या है, पर उन्हें बहुत ही जल्दी जो है पुत्र लाभ होगा करके। देखिए साधु की इस बात को सुनकर यहाँ पर दिवोदास जो है ठीक से समझ नहीं पाता। वो कहता है कि क्या है वृद्धि तो पिछले बीस वर्ष से हो रही है, पुत्र की या पुत्री की, मतलब वंश में वृद्धि होना मतलब क्या है पर पुत्र लाभ होना, मगर वो समझ नहीं पाता है। तो ऐसे में वो पूछता है कि वृद्धि तो क्या है पिछले बीस साल से हो रही है, मगर अभी पुत्र की होगी पुत्री की होगी वो बात जो है मतलब बेटा होगी या फिर बेटी होगी, ये बात आप बताइए करके। तभी साधु वीर पुत्र की महाराज, देखिए आपको वीर पुत्र जो है अभी बहुत ही जल्द जो है जन्म जो है यहाँ पर लेगा, इस तरह से भी वह कहता है। तभी दिवोदास क्या सचमुच हमें पुत्र लाभ होगा? हाँ महाराज, मतलब सच में हमें पुत्र लाभ होगा क्या करके। तभी क्योंकि अभी तक तो उसे पुत्र लाभ जो है वह नहीं हुआ है बीस साल से। देखिए फिर दिवोदास भाग्य बली है, जिस स्त्री से हमें पुत्र लाभ होगा वह पहले ही हमारे सामने प्रेम की झोली फैलाए खड़ी है। देखिए यहाँ पर अभी साधु के कहने पर वो क्या करता है, ठीक है भाग्य जो है शायद क्या है हम पर अभी कृपा दिखा रहा है, और जो स्त्री जो है हमें पुत्र लाभ देगी वो हमारे सामने प्रेम की झोली फैलाए खड़ी है। किस तरह यहाँ पर वो कह रहा है। फिर क्या सचमुच सत्रह बेटियों के बाद हमारे यहाँ बेटा होगा? देखिए अब तक बीस साल से क्या है यहाँ पर पैंतीस रानियों से सत्रह बेटियां जो है अभी उसके यहाँ है, सत्रह बेटियां हुई है मगर एक भी पुत्र नहीं। तो इसलिए वो कह रहा है कि सत्रह बेटियों के बाद सच में हमें पुत्र लाभ होगा क्या करके, फिर से वो कंफर्म करने के लिए पूछता है। तभी साधु देखिए पर हामी भरते हुए, हाँ वही वीर पुत्र आपके शत्रुओं का नाश करेगा, मतलब आपके शत्रुओं का नाश करने वाला वीर पुत्र जो है जन्म लेने वाला है करके। दिवोदास वह हमारे शत्रुओं का नाश करेगा, पर उसे तो बड़ा होने में वर्षों लग जाएंगे और शत्रु तो हमारे यहाँ बैठा होगा। मतलब अभी यहाँ पर ये लगता है कि अभी उसे बहुत सारे शत्रु हैं, तो इसीलिए वो कहता है कि अभी बेटा जन्म होकर उसके बड़े होने तक और उसके बड़े होने के बाद उसे क्या है वह शत्रुओं से लड़ने तक, अब तक तो बताओ अभी तो बहुत सारे शत्रु है इस तरह करके। तभी साधु वही वीर पुत्र आपके शत्रुओं का नाश करेंगे। मतलब क्या है, जो वही वीर पुत्र मतलब अभी जो जन्म लेगा आपके यहाँ पुत्र नेक्स्ट, वही जो है आपके शत्रुओं का नाश करेगा करके। देवदास वही हमारे शत्रुओं का नाश करेगा, पर उसे तो बड़ा होने में वर्षों लग जाएंगे और शत्रु तो हमारे राज्य की सीमाओं पर घने बादलों की तरह सारा वक्त मंडराते रहते हैं। मतलब वो फिर से बोल रहा है यहाँ पर क्या है, ठीक है उनके क्या है यहाँ पर नाश होने से पहले कहीं मैं ना नाश हो जाऊं, मतलब वो शत्रु तो अभी से जो है हमारे सीमा पर मंडरा रहे हैं, इस तरह करके वो साधु से कहता है। कौन? दिवोदास। तभी देखिए यहाँ पर साधु कहते हैं कि गुरु महाराज इसके लिए भी कोई अनुष्ठान करेंगे। इधर सामने आओ युवक गालव आगे बढ़ जाता है, तुमने सुन लिया भृगु महाराज का संदेश? गालव सुन लिया महाराज। देखिए तभी साधु क्या कहता है यहाँ पर, ठीक है उसके लिए भी कोई क्या है पर पूजा जो है हवन जो है वह करेंगे, कुछ अनुष्ठान करेंगे ताकि शत्रुओं का भय जो है आपको ना रहे। तो ऐसे में यहाँ पर इतना कहकर साधु वहां से चले जाते हैं। फिर जो दिवोदास है वो क्या करता है यहाँ पर गालव को बुलाता है, उसके समीप जाकर वो कहता है कि क्या है सुन लिया अभी क्या है गुरु महाराज का संदेश? तभी गालव कहता है कि हाँ महाराज करके। फिर देखिए यहाँ पर दिवोदास, हम इस युवती को अपने रनिवास में रखेंगे, पुत्र लाभ होने पर हम तुम्हें अश्वमेधी घोड़े दे देंगे, 200 घोड़े, एक कम ना एक ज्यादा, और इस भीलनी को भी मुक्त कर देंगे। पर यदि पुत्र ना हुआ और 18वीं बेटी हुई तो हम तुम दोनों को काल कोठरी में बंद कर देंगे। MADAVI को सिर से पांव तक देखकर बांदी से इसे ले जाओ, MADAVI से वन कन्या जाओ, स्नान करो और 16 श्रृंगार करके आओ और आभूषण पहनकर मत आना। दबी आवाज में इन्हें अच्छे अच्छे वस्त्र भी हमें ही जुटाने पड़ते हैं। बांदी के साथ MADAVI का प्रस्थान। शीशे में चेहरे देखकर मुंह सहलाते हुए अब देखें गुरु महाराज भृगु के अनुष्ठान का प्रभाव। देखिए यहाँ पर अभी क्या है, एक तो यहाँ पर साधु से भी जब बात कंफर्म होती है कि पुत्र लाभ होगा तभी उसे लगता है कि और क्या है MADAVI से ही जो है उसे पुत्र लाभ होगा करके कंफर्म होने पर यहाँ पर क्या करता है, MADAVI को जो है वहां बांदी को बुलाकर अंदर ले जाने के लिए कहता है। उससे पहले जो है दिवोदास गालव से कहता है देखो ठीक है अभी हम इस भीली को हमारे पास रखेंगे, जब हमें पुत्र लाभ होगा तब हम तुम्हें 200 घोड़े देंगे, ना ही एक ज्यादा ना ही एक कम। अगर बाद में पुत्र लाभ नहीं हुआ फिर 18वीं मतलब क्या है, अगर बाद में फिर से इससे भी मुझे पुत्री ही जन्मी तो हम क्या करेंगे, तुम दोनों को भी क्या करेंगे, काल कोठरी में बंद करेंगे करके।
फिर इसके बाद क्या करता है पर ठीक है MADAVI को ले जाने के लिए बांदी को बुलाता है। फिर MADAVI को ले जाते समय बांदी जो रहते हैं उन्हें यहाँ पर क्या है कहता है कि अभी इसे क्या है इस भीलनी को जो है देखिए अभी भी वो भीलनी करके ही बुला, बुला रहा है। अभी इस भीलनी को जो है अच्छे से स्नान करा कर उसको जो है सोलह श्रृंगार करा के मेरे पास लाइएगा करके। और MADAVI से भी कहते हैं कि क्या है मगर तुम आभूषण मत पहन कर आना, श्रृंगार करके आना मगर आभूषण जो है मत पहन कर आना करके। फिर ऐसे में दबी दबी आवाज में फिर से विदूषक से कहता है कि देखो इन लोगों को वस्त्र भी अभी हमें ही जुटाने पड़ेंगे करके। तो इस तरह से भी जो है यहाँ पर दिवोदास जो है MADAVI के बारे में बोलता है। तभी MADAVI को कितना दुख हुआ होगा, जैसे बार बार जो है वो भीलनी कह रहा है, गंदी बदबू आती है, तो इस तरह से भी, और बार बार किस तरह तुम्हें वो पता है क्या, काम क्रीड़ा पता है क्या, इस तरह से भी जैसे खुलकर बात कर रहा है तो MADAVI को मन ही मन बहुत ही जो है संकट जो है पर होता है, कष्ट होता है। फिर भी वो सब कुछ सहती है। क्यों सहती है? सिर्फ और सिर्फ गालव के लिए, और उसके साथ साथ उसकी जो जिम्मेदारी है उसका कर्तव्य क्या है अभी गालव के लिए क्या है यहाँ पर जो गुरु दक्षिणा है उसे जुटाना है। तो ऐसे में उसकी सहायता करनी है, तो अपने कर्तव्य के लिए वो छुप रहती है, सहती है। फिर बांदिया जो है MADAVI को अंदर ले जाते हैं। फिर उसके बाद जो है शीशे में अपना चेहरा देखकर अपने मूछ को जो है ऐसे सहलाते हुए वो कहता है कि अभी देखेंगे क्या है भृगु महाराज जो है उनके जो अनुष्ठान का जो प्रभाव है कैसा रहेगा देखेंगे करके। तो इतने में यहाँ पर पर्दा जो है गिर जाता है, मतलब जो तीसरा दृश्य है वह संपूर्ण होता है। तो इस दृश्य में हमने क्या देखा, गालव और MADAVI काशी नरेश दिवोदास के पास आते हैं। दिवोदास जो है पर अपनी बड़ाई खुद करता है, विदूषक भी उसमें उसका साथ देता है और उसकी रसिकता जो है उसमें कितनी है इसका प्रदर्शन यहाँ पर होता है उसकी बातों के जरिए। फिर उसके बाद क्या है वह MADAVI को रख लेता है और ये एक गालव को जो है वहां पर एक वार्निंग देता है कि अगर नहीं हुआ पुत्र लाभ तो हम तुम्हें कारागृह में डालेंगे करके। मगर गालव जी ठीक है करके वहां से चला जाता है, क्योंकि उसे पता होता है कि अभी उन्हें पुत्र लाभ तो जरूर होगा करके। तो इतना जो है यहाँ पर फिर से MADAVI जो है क्या है और एक राजा के पास और एक पुत्र लाभ जो है उसे कराने के लिए वह उसके रनिवास में रहती है। आज के लिए इतना ही, आगे क्या होगा जो है हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। धन्यवाद।